आज शाम पीएम मोदी शपथ ग्रहण करने जा रहे हैं तीसरी बार और इसको लेकर लगातार तमाम जगह से बधाई संदेश भी आ रहे हैं और तमाम तरह की बयानबाजियां भी हो रही हैं। लेकिन पीएम मोदी की शपथ को लेकर शुभकामनाएं देने से आ, Mamata Banejree ने साफ इनकार कर दिया है और इनकार करते हुए उन्होंने जबरदस्त हमला बोला है। Mamata Banejree ने कहा कि अगर मैं पीएम मोदी की जगह होती, अगर मैंने 400 पार का नारा दिया होता, सब कुछ मेरे पक्ष में होता, उसके बाद भी अगर मेरा बहुमत ना आता तो मैं कभी प्रधानमंत्री नहीं बनती। और साथ ही साथ ये भी साफ कर दिया कि हम यानी कि india जो है हम वेट कर रहे हैं और वॉच कर रहे हैं, यानी कि हम देख भी रहे हैं, सही समय का इंतजार कर रहे हैं। और आगे उन्होंने क्या कुछ कहा है पीएम मोदी पर हमला बोलते हुए, बयान सुनिए।
इसी के लिए मैं सॉरी, हम ये जो गवर्नमेंट पूरा अनडेमोक्रेटिकली, अनकॉन्स्टिट्यूशनली, इलीगली गवर्नमेंट बना रहे हैं, हम उसको शुभकामना नहीं दे सकता है। I am sorry for that. हमका शुभकामना देश के लिए रहेगा कि let us hope for the best for the future. दूसरी बात यह है, हम इंतजार करेंगे नहीं, हम वॉच करेंगे। From our side I can assure you, हम खुश होंगे अगर जितना जल्दी से जल्दी ये अनस्टेबल एक गड़बड़ गवर्नमेंट, जो वीक गवर्नमेंट, जिसका पास देश के लिए कुछ नहीं है, देना भी नहीं है, ये जल्दी से जल्दी घर वापस जाए, ध्यान ध्यान करे, अच्छा रहे। लेकिन india का कमिटमेंट, india को चलाने देना ठीक होता है। अगर इसका जगह में मैं होती तो without my single party majority हम तो कभी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐसे नहीं लेती। पार्लियामेंट ये ठीक है, बहुत सारे देश है, बहुत सारे जगह है, बहुत सारे राज है, लेकिन तब भी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी भी नहीं हुआ जिन्होंने 400 का बात कहा। मैंने क्या कहा था, 200 भी पार होगा कि नहीं होगा देख लो। और इसमें तो इलेक्शन कमीशन का मैनिपुलेशन पूरा है, है कि नहीं है? मैं जो क्वेश्चन किया है उसको रिप्लाई अभी तक नहीं मिला।
तो Mamata Banejree कह रही हैं कि हम वेट कर रहे हैं और नज़र बनाए हुए हैं कि आगे क्या कुछ हो सकता है और गठबंधन जो है वो केवल बैठा नहीं हुआ है। वहीं Mamata Banejree ने कहा कि नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू को जल्दी घर वापसी कर लेनी चाहिए क्योंकि सरकार जुमलों की सरकार है जो भारत के काम नहीं आ सकती। और साथ ही साथ उन्होंने जो है चेतावनी भी दी एक तरह से कि इससे पहले कि वो आपके सांसद तोड़ लें, आप जो है वापस लौटाइए। ममता ने कहा कि india गठबंधन को चलाने के लिए india गठबंधन ही काम कर सकता है।
जो भी पार्टी है, आपका आपका पार्टी को मजबूत बनाओ। ये तो फिर कोशिश कर दिया ना, इसको पार्टी तोड़ो, उसको पार्टी तोड़ो। अभी बीजेपी को समझना है कि इसको पार्टी तोड़ना अच्छा काम मत करो, पहले आपका पार्टी तोड़ जाएगा, हमने नहीं तोड़ेंगे, आपका अंदर से ही जाएगा। आपका अंदर का सब आदमी खुश नहीं है, ये हम दिख रहा है। मेरे को यही बात कहना था।
इसके अलावा Mamata Banejree ने कहा कि भले ही पीएम मोदी और बीजेपी इसे अपनी जीत बता रही है, लेकिन दुनिया में इसकी चर्चा हो रही है कि डिक्टेटरशिप वाले रवैये की वजह से बीजेपी का चुनाव में क्या हाल हुआ है।
ऑब्जर्वर का रोल है हमारा। इधर में देश का जितना सीआरपीएफ सब भेज दिया, जितना सीएपीएफ, जितना एजेंसी सब भेज दिया। एक एसपी ने 45 लाख रुपया पकड़ा तो नेक्स्ट डे प्राइम मिनिस्टर जाने का बाद ही वो प्राइम मिनिस्टर जो भी दिन आते थे, तीन दिन मैंने देखा वॉच करके, तीन दिन ही तीन एसपी चेंज हो गया। फोर्सफुली कोई काम नहीं होता, काम होता है दिल से। काम करने के लिए मेहनत करना चाहिए, काम करने के लिए जानना भी जरूरत है। हमारा देश में बहुत सारे एक्सपर्ट्स लोग हैं। अब पहले देखो ना, जो एक्स फाइनेंस मिनिस्टर है उसको हस्बैंड क्या बोला, एक घर में नहीं चल सकता है। अगर आपका खुद घर से आवाज आ रहा है तो हम क्या करें? हम ये नहीं कहे कि झूठ बोले कौवा काटे। एक गवर्नमेंट जो बात शपथ लेने के लिए आप जा रहा है, ये देश के लिए कोई हित का बात नहीं है। ये देश का लोकतंत्र को और भी वीक करेंगे। और हम लोग ये चाहते हैं मोदी हारा मीन्स उसको जो इंटेंशन टू थर्ड मेजोरिटी का था, उन्होंने सिंगल मेजोरिटी भी नहीं मिला, उसको आसपास में गया ही नहीं, तो कैसे बिल पास करेंगे? कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट कैसे करेंगे विदाउट टू थर्ड मेजोरिटी? और बातों बातों पे जो भी मर्जी बिल कर लेना। जितना भी बिल किया है लास्ट टाइम, किसी को साथ डिस्कशन नहीं किया, चर्चा नहीं किया, जानबूझ के जस्ट पास।
डिक्टेटरशिप का भी एक लक्ष्मण रेखा रेखा होता है, वो भी नहीं है। आज पूरा विश्व में एक चर्चा हो रहा है कि बीजेपी जो एट्रोसिटीज किया है, इट इज एट्रोसस टेरेबल। जितना जल्दी ये लोग घर वापस जाए इतना ठीक है।
इसके अलावा Mamata Banejree ने दावा किया कि चुनाव ने विपक्ष को बहुत मजबूत कर दिया है और अब जो राज्यों का बकाया पैसा है, जिसके बिना राज्यों को सरकार चलाने में दिक्कत आती है, तानाशाही छोड़कर मोदी सरकार को पैसा रिलीज करना चाहिए ताकि राज्य अपना काम ठीक से कर सके। इसके अलावा Mamata Banejree ने शेयर मार्केट को लेकर स्कैम का दावा किया है, जो राहुल गांधी ने बयान दिया था कि किस तरह से एग्जिट पोल और नतीजों के जरिए जो स्टॉक मार्केट में उछाल आया और उसके बाद अचानक से सारे स्टॉक्स गिर गए, उसको लेकर क्या कुछ कहा है Mamata Banejree ने, बयान सुनिए।
शेयर कैसे इतना बढ़ गया, क्या है? एक दिन में एग्जिट पोल का नाम पे इतना रुपया का मार्केटिंग हो गया, कौन कौन इन्वॉल्व है? मेरे को तो शेयर बाजार के लिए पता नहीं है, हम समझते भी नहीं है, लेकिन हम पेपर में कुछ कुछ देखा और देख के ये तो मेरे को लगा कि दाल में तो कुछ जरूर काला है। चाहे चुनाव का काउंटिंग डे का, काउंटिंग का पहले का, वोटिंग डे का, इनमें जो जो हुआ है टोटल स्कैम हुआ है, बड़ा शेयर स्कैम हुआ है। इसमें इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए।
तो एक और Mamata Banejree ने पीएम मोदी को जो है शुभकामनाएं देने से एक तरह से साफ इनकार कर दिया और कहा कि अगर आ, मेरी ऐसी सरकार बनाने की नौबत आती तो मैं कभी भी प्रधानमंत्री नहीं बनती, जो 400 पार का दावा किया करते थे और अब बैसाखी की सरकार चला रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि india गठबंधन केवल हाथ पर हाथ धरे बैठा नहीं हुआ है, बल्कि सही समय का इंतजार कर रहा है। हम india की सरकार जरूर बनाएंगे। इसके अलावा उन्होंने जो है एमपीज को वापस आने की भी india में सलाह दी है और तमाम चीजें उन्होंने कही हैं। और Mamata Banejree ने जो दावा किया है उससे राजनीतिक हलचल भी पैदा हो गई है कि एक तरफ तो जो है india गठबंधन ने अपनी मीटिंग के बाद कह दिया था कि अभी हम सरकार बनाने के बारे में नहीं सोच रहे हैं, लेकिन दूसरी ओर Mamata Banejree ने साफ तौर पर कह दिया है कि हम सोच भी रहे हैं और सारी जो तस्वीरें हैं उसको हम देख भी रहे हैं। क्या कुछ होगा ये तो वक्त ही बताएगा। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें जानने के लिए देखते रहिए 4PM news network. नमस्कार।